पंडित कौन है कौन है मैं चल दी चलो एक बड़े पैसे वाली पाटी आई है आओ काशी के महापंडित हैं साध अच्छा करवाते हैं आए अच्छा हुआ नहीं तो सब मेहनत बेकार जाती है हमारा दंदा चौपट हो जाता है बगवान सर सर मेरे बोट में आजे यह सर आई यह सबकार वह फोटो वहां रखे अपता सामान यहां रखके जाईए और उस पवित्र गंगा नदी में इसनान करके आए हो महार महादे और शंभो शंकर अपरी गुरुची यह गहने वाली पाटी नहीं है काटने वाली पाटी है गंगा मैया यहां टुपकी लगाने से पाप दोल जाते हैं मेरे भाईयों को जिस जगह की मिट्टी पर मारा है उसी जगह की मिट्टी पर उसे भुला के मारूं ऐसा अशिर्फात दो मुझे कि बैठिये में शुरू करो अचा है भाई साब उनका नाम तो बताईये जाकु वीरेंदरनाथ पच्चास लोगों को मारने वाला जाकु वीर बात्रनाथ सत्तर लोगों को मारने वाला है जाकु वीर प्रतापनाथ, सौ बंदो को मारने वाला, मरे हुए पारा साल हो गए, अरी कौन सी जगह के हैं, पूछलो तो अच्छा है, सरकार, आप कहां के रहने वाले हैं, हैदराबा, शुरू करो, हाँ, हाँ, सुनो, मंतर शुरू करने को बोल रहे हैं, तुम लोग भी मंतर तो आपको ही पढ़ने हैं, हाँ, ये बात तो मुझे नहीं पता है दोस्त, लेकिन तुम भी रुखना मेरे साथ, हाँ, शुकलाम, भारदरम, विष्ण, शुषिवर्ण, चतुरू भुजम, परसंद मतरम, याजिये, सरोविक, नम, प्रसंद मतरम, याजिये, सरोविक हाँ, हालो, मुम्तास, मैं परदी बोल रहा हूँ, आज घर में महौल ठीक नहीं है, थोड़ी गढ़बढ है, गुस्ताख, तुमने शुकत अलिखा का प्यार देखा है, गुस्ता नहीं, इस दर्स जीते हम यहाँ, हैदरबाद के रहने वाले हम, इतने बरस हो गया हम तुम मुसल्मान हो, यह हिंदू है, आज तुमने इसकी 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 कोशिश की है, अगर यह बात किसी को पता चल गई, तो योध्या में राम की नहीं, बल्कि शौकत अलिखा के लिए हिंदू और मुसल्मान अप्रा खून बहा देंगे, सलीम, नहीं साफ, मुझे मा सुन रखता हूँ, मैं केंटीन में वेट करों तुम्हारी, लीज मेरी बात सुनो, मुझे तर लग रहा है, आज अगर तुम्हारे अबबा, हमारी शादी के लिए राजी नहीं हुए, तो तुम्हें उठा के लिए जाओंगा, तुम फॉरान केंटीन के पास आजाओ, सुनो, तुम प्रदीप के मामा हो ना, हाँ, तेरे भानजे को शौकतली खान ने बांध रखा है, खान साब, ये काओन हो तुम, मैं प्रदीप का मामा हूँ, तुमने इसको दाल लोटी खिला कर बढ़ा किया, ये घास पूस खिला कर, मैं हैदराबास से यहां आकर बस गया, मैं जानता हूँ, तुम हिंदूों में और्तों की कितनी इज़त होती है, मैं बताए, तुमहारे भांजे ने क्या किया, मंताज, बॉलो मंताज, तुम उस्के प्यार करती हो, ये वो तुम्हारे पीछे पड़ा हुआ है, बॉलो, मैं इससे प्यार नहीं करती हूँ, अबबाजान, यही रोज फोन करके मुझे परिशान करता है, बस जो मुम्तास बेटी ने पाइजन खा लिया है अब हस्पतार में है यह चिठीलिक के जहर खा लिया उसने अल्ला की महरवानी से बच गई पैदीप के मामा के हाँ चलो मामाजी क्या हुआ? क्या हुआी जो इनके हाथों में तलवार दिखाई देती है तुझे मुझे तो इनकी आँखों में सिर्फ पश्चाताब दिखाई दे रहा है बोलिए शौकत अलिखान साब क्यों तश्रीफ लाए हैं आप यहाँ शर्क करना रायन मुझे माफ कर दो इस शौकत अलिखान ने जीवन में कभी अपने सर किसी के आगे नहीं जुकाया तुभारे आगे मैं पहली बार सर जुखाता हूं यह देखो यह हमारी बेटी का लिखा खत सुनो तो इसमें क्या लिखा है बाबा तुमने गुस्ताखी की है उस भले आद्वी को खुले आम पिटवा कर जिसका कारण मैं हूं मैं प्रदीव से प्यार करती हूं यह बात आपको बताना पाई इसकी वज़े से उस भले मानस का अपमान हुआ है तुम मेरे मलने के बाद उस से माफी जरूर मांग लेना जहर पी कर जान देना चाहती थी मेरी बेटी उसको बचाकर तुम्हारे पास मुम्ताज बेटा आसी हमारी बेटी नहीं बलकि तुम्हारी बेटी है जाओ बेटा अशिर्वाद लो अरे रहने दूब शोगत भाई सब लोग आप जैसे सोचे तो मजभब के नाम पर जगड़े क्यों होंगे जात्पांत को लेकर प्यार करने वाले आत्भत्या क्यों करेंगे तुम्हारे संस्कार के आगे हाथ जोगता नहीं है बहुत खुशी होई भाई हुआ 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 हुआ